नमस्कार साथियों, मैं अरुणवीर सिंह आप सभी का आपके अपने परिवार ITI Adda247 के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। वैकेंसी न्यूज़ की एक और अपडेट लेकर आप लोगों के सामने आया हूं। समय समय पर आप लोगों को मैं वैकेंसी न्यूज़ जो भी आईटीआई से रिलेटिव होती है आप लोगों को हमेशा अपडेट करवाता हूं। आज उसी वैकेंसी में एक और वैकेंसी आई है इसरो, और इसरो ऐसा डिपार्टमेंट है कि जहां से समय समय पर हमेशा वैकेंसीज देखने को आपको मिलती है। तो इस बार वैकेंसी जो है आपकी इसरो की अहमदाबाद की है, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद की है। तो अभी कुछ दिन पहले इसका पेपर भी हुआ था, कई बच्चों ने एग्जाम भी दिया था। तो अहमदाबाद से वैकेंसी आई हुई है। तो इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए तो मैं कहूँगा भाई एक सीट है, है ना, उनके लिए तो थोड़ी सी ज़्यादा सीट तो है नहीं, लेकिन हाँ इलेक्ट्रॉनिक और हमारे फिटर वाले बच्चों के लिए अच्छी खासी वैकेंसी आई हुई है। तो अगर आप इसरो में, यानी कि अभी देखिए कल ही रिसेंट में इसका अपडेट हुआ है, notification आया हुआ है, और notification में कल ही आया है कि एक तारीख को इन्होंने रिलीज किया है, है ना, इन्होंने क्या किया है, एक तारीख को इन्होंने रिलीज किया है। और आइए हम आगे देखते हैं कि इनकी क्या क्या चीज़ें इन्होंने क्वालिफिकेशन मांगा है, क्या एज क्राइटेरिया है, आ, कितनी कितनी वैकेंसीज टोटल है, आइए हम लोग देखते हैं। तो देखिए साथियों, तकनीशियन वी फिटर के लिए सबसे पहले इन्होंने लिखा है, और अंतरिक्ष उपयोग केंद्र सैक पात्र अभ्यर्थियों को निम्नलिखित पद हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करता है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो फिटर के ट्रेड के लिए जो वैकेंसी है, यानी टेक्नीशियन बी की जो वैकेंसी है, इसमें अनारक्षित के लिए दो सीटें हैं, ओबीसी के लिए एक है और एसटी के लिए एक सीट है। <clears throat> उपयुक्त पदों में से एक पद ईएसएम के लिए चिन्हित है, out of the above the ESM, है ना भाई, जो इसमें आता होगा वो इस पर चला जाएगा। बाकी इन्होंने अनिवार्य योग्यता, जैसा आपको पता है कि मैट्रिक होना चाहिए, और उन्होंने लिखा भी है matric S S C S S L C दसवीं पास, फीटर ट्रेड में आईटीआई या N T C N S, matric S S C S L C tenth standard और ITI N T C N S C fitter set से होना चाहिए। भाई अब टेक्नीशियन भी फीटर का पद है तो भाई फीटर वाला ही बंदा होगा, इसमें तो कोई शक नहीं है। फिर ऐसे ही इन्होंने कहा भाई कि हम मशीनिस्ट के लिए भी लेंगे, और मशीनिस्ट के लिए भी टोटल जो सीट इन्होंने बताया कि टोटल आप सीट कितनी है, एक है। और मैट्रिक पास सेम क्वालिफिकेशन, कोई दिक्कत नहीं है, आपको टेंथ पास होना जरूरी है, साथ में आईटीआई की सर्टिफिकेट भी आपका जरूरी होना चाहिए, एनसीवीटी या आपका एन एस एन ए सी से। फिर आगे उन्होंने कहा भाई कि तकनीशियन इलेक्ट्री इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए क्या क्या उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए क्या होगा, तो सेम क्वालिफिकेशन में तो कोई चेंजिंग नहीं करेंगे। अब आज सीट की बात करते हैं, तो यहाँ पर टोटल सीट जो है पंद्रह सीट है। तो भैया इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए तो भाई अच्छी खासी वैकेंट है, पंद्रह सीट मायने रखता है भाई, है ना। अगर आपके अंदर क्षमता है तो भाई दो ही तीन चार सीट है, लेकिन यहाँ तो पंद्रह सीट है। और सबसे अच्छी बात है बता दूँ आपको भाई कि इसकी जो वैकेंट है, यानी कि अनारक्षित के लिए पाँच है, और ओबीसी के लिए पाँच है, एसटी के लिए तीन है, और ईडब्ल्यूएस के लिए कितनी है भैया, दो सीटें। सर्टिफिकेट सेम कहानी, कोई दिक्कत नहीं, दसवीं पास होना चाहिए, और इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका ट्रेड में आईटीआई का होना चाहिए, है ना। फिर आगे हम आते हुए आगे हम भाई आगे चलते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं, तो हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए हो गया। फिर तकनीशियन बी जो सूचना प्रौद्योगिक है उसके लिए है, टोटल पाँच सीट है, है ना। और इसमें जो सर्टिफिकेट क्या मांगा भाई, एसएससी के इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से ट्रेड से, तो भाई हमारे यहाँ तो आईटीआई का केवल इलेक्ट्रीशियन फिटर मैक्सिमम चलता है, बाकी आपका इलेक्ट्रॉनिक भी रहता है। लेकिन अब भाई जो इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से जिन्होंने किया होगा तो उनके लिए ये सीट है, है ना। तो उसके बाद हम बात करते हैं कि इसके लिए तकनीशियन बी आई सी टी एस एम के लिए, है ना। और इस पर भी information computer communication technology system maintenance, information technology, electronic system maintenance trade से होना चाहिए। यहाँ भी पाँच सीटें हैं टोटल। और उसके बाद ये देखिए हमारा इलेक्ट्रीशियन का, इलेक्ट्रीशियन का टोटल सीट कितनी है भाई, एक ही सीट है भाई, है ना। इन्होंने केवल एक सीट दिया, वो भी ओबीसी के लिए, है ना, वो भी <laughs> ओबीसी के लिए दिया है। तो भाई अगर जिसको भी फॉर्म भरना है तो मैं तो कहूँगा भाई अगर आपको इसरो में जाना है तो भाई फॉर्म भर सकता है। तो मैट्रिक एसएससी दसवीं पास होना चाहिए, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड होना चाहिए। इसके अलावा ड्राफ्ट्समैन वी यांत्रिक के लिए भी इन्होंने सीट निकाली है, है ना, अच्छी खासी वैकेंट दिया है। सबसे अच्छा तो फीटर वाले बच्चे भाई का बल्ले बल्ले है और साथ में इलेक्ट्रॉनिक वाले भाई का है, है ना। ड्राफ्ट्समैन का भी इन्होंने दिया है और इसके अलावा तकनीशियन रासायनिक का भी है, तकनीशियन बी टर्नर के लिए भी इन्होंने एक सीट दिया है और कुल एक सीटें हैं। इसके अलावा पद कोड इन्होंने दिया है। चलिए भाई ठीक है, इन्होंने तो भाई आ, आ, वो हो गई बात। अब आगे हम बात करते हैं। ठीक है भाई, आर्थिक रूप से कमज़ोर वाले को तो बनवाएगा ही बनवाएगा, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ आ जाइए। अब देखिए पद कोड जो इन्होंने दिया है, दिनांक जो आयु की बात करते हैं तो इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस के को आयु की सीमा अट्ठारह से पैंतीस। हालांकि उन्होंने उम्र का बेटे तो अच्छा खासा दिया है कि अट्ठारह से पैंतीस साल तक वाले बच्चे इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ठीक है भैया, ठीक है, ये तो बड़ा अच्छा किया भाई आपने एज क्राइटेरिया रखा है ना। थोड़ा सा बार्क में इन्होंने कम किया, बार्क में भी देना चाहिए था अच्छी खासी वैकेंट, है ना। अच्छी खासी वैकेंट तो दिए हैं, उम्र थोड़ा सा मतलब ज़्यादा वेटेज देना चाहिए था उनको, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं। आ जाइए हम बात करते हैं चयन प्रक्रिया की बात करते हैं। जो लिखित परीक्षा, तो इसका मतलब आपका सी बी टी वन और सी बी टी टू होने वाला है, है ना। सी बी टी वन और सी बी टी टू होने वाला भाई, साफ साफ उन्होंने कहा written test and skill test, दो टेस्ट होगा आपका। पहली परीक्षा आपकी रिटन टेस्ट होगी और दूसरी हमारी जो होगी वह स्किल टेस्ट होगी। तो लिखित परीक्षा में हमारा सर्वप्रथम अस्सी वोकैबुलरी का प्रश्न होगा, प्रत्येक सही उत्तर के एक अंक होंगे। साथ ही नब्बे मिनट की अवधि के लिए लिखित परीक्षा होगी। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए जीरो पॉइंट थ्री थ्री का ऋणात्मक अंक भी होगा, यानी कि अगर आपने गलत किया तो दशमलव तीन तीन अंक का ऋणात्मक होगा। लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम पाठ्यचर्या पर आधारित होगा। परीक्षा इस प्रकार संचालित की जाएगी, निर्धारित पाठ्यचर्या के विस्तार एवं गहराई को सम्मिलित करते हुए अभ्यर्थियों को सैद्धांतिक और प्रायोगिक ज्ञान का परीक्षण किया जा सके। ठीक है भैया, तो स्वाभाविक होता है भाई, किसी भी एग्जाम सेंटर में होता है। फिर हम आगे आगे बात करेंगे, फटाफट अंत आगे की तरफ बढ़ेंगे। इसमें देखिए जो लिखित परीक्षा का जो मार्क है, आ, अगर आपसे बात किया जाए अनारक्षित के लिए, तो भैया आपको आरक्षित में बत्तीस नंबर लाना अनिवार्य होगा। वहीं पर अगर मैं बात करूं ओबीसी विद्यार्थियों के लिए, यानी आरक्षित वाले के लिए अस्सी में से चौबीस लाना अनिवार्य होगा। सेम कहानी कौशल स्किल टेस्ट में अगर सौ में से पचास लाना है और सौ में से चालीस स्किल टेस्ट मतलब प्रैक्टिकली ही परीक्षा, यानी जो भी आपके ट्रेड संबंधित है उन चीज़ों से आपको पूछा जाएगा आपसे।
फिर हम आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल मतलब और क्या है, उन्होंने जो भी इंफॉर्मेशन दिया है हो गई भाई परीक्षा की बात, तो आपको पता ही है कि अस्सी नंबर का देंगे, तो आपको भी पता है कि अस्सी नंबर में कितना क्या क्या आपसे पूछा जाएगा, है ना, उसमें तो कोई है नहीं। चलो भाई आगे आते हैं। कुछ और उन्होंने दिया है कि कब तक फॉर्म वगैरह डेट रहेगी, कब तक नहीं, तो तो ये तो जाति प्रमाण पत्र हो गया। हाँ ये देखिए लिखा है इन्होंने महत्वपूर्ण तिथियाँ इन्होंने कब कब का दिया है इन्होंने। तो भाई आवेदन के लिए ऑनलाइन जो हमारा है वो हमारा क्या है भाई कि आवेदन की ऑनलाइन पंजीकरण के लिए वेब क्या होगा एक आठ दो हज़ार तेईस, यानी कल से ही इन्होंने खोल दिया है और इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस तक इसकी लास्ट डेट है। और उम्र की गणना इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस से ही करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। फिर ऑनलाइन आवेदन करने की तकनीक पूछताछ के लिए अगर आपको कोई दिक्कत हो, कोई समस्या हो तो आप इन नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। बाकी उन्होंने कुछ और दिया है और नहीं, बाकी तो फोटो वगैरह तो आम बात है, तो हमारे बच्चे कर ले जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। बाकी इन्होंने साइट अपना दे दिया है कि आपको यहाँ से आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं H T T P S W W S A C G O V dot in से। तो ये आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन देना था। तो भाई अगर आपको इसरो में जाना है तो मैं तो ये कहूँगा भाई कि आप फॉर्म फिलअप कर दीजिए, और खासकर इलेक्ट्रॉनिक और फिटर वाले बच्चे, इलेक्ट्रीशियन वाले भी बच्चे आजमा सकते हैं भाई, किसका भाग में कहाँ क्या लग सकता है ना। तो बस ये एक आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देनी थी। अगर आप चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप किसी भी ITI से रिलेटेड जो भी तैयारी कर रहे हैं तो भाई हमसे जुड़िए। और हमारी जो क्लासेस है सुबह आठ बजे डेली लाइव क्लास चलती है, शाम को सात पी एम पे भी क्लास डेली चलती है। तो बस ये आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना था। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।